हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Conversion Of Sentences. इसका मतलब होता है वाक्यों का रूपांतरण। तो इस टॉपिक के अंतर्गत हम लोग को पढ़ना होता है Affirmative Sentence को कैसे Negative Sentence बनाते हैं, या कोई Affirmative Sentence है उसको इंट्रोगेटिव में कैसे बनाएंगे, या कोई इंपेरेटिव सेंटेंस है उसको आप Affirmative में कैसे बनाएंगे, या कोई Affirmative है तो उसको आप इंट्रोगेटिव कैसे बनाएंगे। मतलब कि इसमें यही सब करना होता है, इस वाक्य से उस वाक्य में बदलना। तो आइए हम लोग इस वीडियो में समझेंगे Affirmative Sentence से कैसे Negative Sentence बनाते हैं। तो इससे पहले हम लोग थोड़ा समझ लेते हैं कि वाक्यों का रूपांतरण क्या होता है। एक प्रकार के वाक्यों को दूसरे प्रकार के वाक्य में बदलने की प्रक्रिया को ही हम लोग वाक्यों का रूपांतरण कहते हैं, जिसको अंग्रेजी में Conversion Of Sentences कहते हैं। ठीक है, तो आइए इसके कुछ रूल है, इसको समझ लेते हैं। हम लोग का रूल वन है, जब Affirmative वाक्यों में वर्ब के रूप माने वर्ब बी के रूप में is am are was were तथा वर्ब have के रूप में हैज़ have had का प्रयोग मेन वर्ब की तरह किया गया हो तो वर्ब के बाद नॉट का प्रयोग करके Negative Sentence बनाते हैं। जो कि ये जो बताया गया है ये कोई खास अलग रूल नहीं है, हम लोग टेंस जो पढ़ते हैं वही रूल है, बस एक अलग टॉपिक बन गया है Conversion Of Sentences. तो आइए इसको समझते हैं। जब कोई हम लोग का साधारण वाक्य रहता है उसमें बी वर्ब, बी वर्ब मतलब क्या होता है, इसके अंतर्गत is am are was were आता है और have verb का मतलब हैज़ have had आता है। इसको हम लोग मेन वर्ब की तरह प्रयोग जब किया गया हो तो इसके वर्ब के बाद क्या करते हैं, नॉट का प्रयोग कर देते हैं। ठीक है, तो आइए एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं।
ये जो पहला क्वेश्चन है, सोनम वाज अ म्यूजिशियन, यानी म्यूजिशियन मतलब होता है संगीतकार। सोनम एक संगीतकार थी। तो यहाँ पे जो सेंटेंस है वाज, जो सेंटेंस में वाज आया है ये मेन वर्ब की तरह यूज हुआ है, मेन वर्ब नहीं है। मेन वर्ब रहता तो उसमें एक्शन वाला कार्य होता। ठीक है, तो इसको हम लोग लिंकिंग वर्ब ही बोलते हैं। तो इसका Negative बनाएंगे तो सोनम वाज, उसके बाद नॉट लगा देना है अ म्यूजिशियन, यानी कि सोनम म्यूजिक। अगला चलते हैं।
He has a new book, यानी उसके पास एक नया किताब है। तो यहाँ पे इसका Negative बनाएंगे तो he has के बाद नॉट लगाएंगे, अ न्यू बुक Negative. ठीक है, Negative आपका हो गया, या Affirmative दिया हुआ है, या इसको Negative आप ही डज not have से ही बनाते हैं हम लोग। जब हैज़ वाला आता है, कोई हम लोग के पास में अधिकार में रहता है वस्तु, तो उसको हम लोग डज not have से ही बनाते हैं Negative Sentence, या इस तरह से ही बना सकते हैं। तो he does not have a new book. और एग्जाम्पल प्रैक्टिस के लिए मैंने इस वीडियो में लिया हुआ है और इसके रूल को भी लिया हुआ है। तो पहले इसका रूल हम लोग, इसका जो पहला रूल पढ़े उसका एग्जाम्पल और प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे Affirmative में लिखा गया हम लोगों का ही is a doctor, यानी वह एक डॉक्टर है। दूसरा हम लोगों का इसका Negative इसका हो जाएगा he is not a doctor, यानी इज़ के बाद नॉट का प्रयोग कर देंगे। तो इसमें, इसमें क्यों बोला गया है मेन वर्ब इसको, क्योंकि इसमें कोई एक्शन वर्ब नहीं दिया गया है, कोई एक्शन वर्ब नहीं दिया गया है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेन वर्ब बोलते हैं या लिंकिंग वर्ब भी बोलते हैं इसको। ठीक है, तो चलिए समझते हैं अगला दूसरा एग्जाम्पल।
I am weak, मैं कमज़ोर हूँ। I am not weak, negative बनाना है तो एम के बाद नॉट लगा देंगे। ये कोई ज़्यादा भारी टॉपिक नहीं है ये। Affirmative सेंटेंस में अब दिया गया है they are poor, वे गरीब हैं। Negative बनाएंगे they are not poor. उसी तरह से हम लोगों का अगला है she was in the room, वह रूम में थी, वह रूम में नहीं थी। वाज के बाद नॉट लगा देंगे। और टॉपिक हम लोगों का अगला है जो इसका एग्जाम्पल है affirmative, you were rich, तुम अमीर थे, आप अमीर थे। यहाँ पे you were not rich, अमीर नहीं थे। तो इस तरह से आप लोग असर्टिव से मतलब Affirmative से Negative में चेंज करेंगे आप लोग। देखिए दूसरा इसका रूल हो गया, जब प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब, जो भी हम लोग ऊपर पढ़े हैं वही चीज़ है, बी वर्ब के अंतर्गत आता है is am are was were and have, have के अंतर्गत have has had तथा मॉडल वर्ब कोई आ जाए, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब जिसको बोलते हैं will, would, shall, should, can, could, may, might, must, एक आध छूट गया होगा वो भी उसको ले लीजिए, समझ लीजिए इसमें, ठीक है। तो ये जब यदि आपको कहने का मतलब यहाँ पे है कि जब कोई प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब यानी बी का वर्ब कोई आ जाए is M R, या कोई हैव का वर्ब आ जाए हैज़ have had, या कोई मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब आ जाए वाक्य में, ठीक है, तो इसका प्रयोग मतलब जब आ जाए और उसका प्रयोग सहायक क्रिया की तरह किया गया हो तो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बीच में नॉट का प्रयोग करके Negative Sentences बनाते हैं, ठीक है। तो आइए इसको समझ लेते हैं। जहाँ पे दिया गया है I am a purchasing a shirt, ठीक है, यानी कि मैं एक नए मतलब कि शर्ट खरीद रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एम आया है, मतलब कि हम लोगों का जो बी वर्ब है is M R के अंतर्गत आता है, और यहाँ पे मेन वर्ब भी आया है जिसमें I N G लगाया गया है। तो जब इसको Negative बनाएंगे तो हम लोग इसमें यहाँ पे नॉट लगा देंगे, ठीक है। तो I am not purchasing a shirt, इसका Negative हो गया। दूसरा इसका एग्जाम्पल है you should go there, affirmative sentence इसका है, यानी कि तुम्हें वहाँ जाना चाहिए। तो Negative बनाएंगे हम लोग तो हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब के बाद मतलब बीच में ही हम लोगों को नॉट लगाना होता है, जो कि हम लोग टेंस में भी इस टॉपिक को पढ़े हुए हैं। तो ये अलग से एक टॉपिक बन जाता है conversion of sentences. तो ये कोई खास बड़ा मतलब बड़ा टॉपिक नहीं है ये, बस आप लोगों को थोड़ा सा ध्यान देना होता है इसमें। तो हो जाएगा you should not go there negative. उसके बाद और प्रैक्टिस के लिए इसका एग्जाम्पल समझ लीजिए। Affirmative में है he is writing a letter, negative बनाएंगे इसका तो he is not writing a letter. Affirmative sentence I am learning Urdu, मैं उर्दू सीख रहा हूँ, हो जाएगा negative I am not learning Urdu, यानी एम के बाद नॉट लगाना है। अगला हम लोगों का है Affirmative में he will come tomorrow, यानी कि वह कल आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसका नेगेटिव बनाएंगे तो ही विल, उसके बाद नाट लगा देंगे, तब कम लगाएंगे। वही मतलब कि हेल्पिंग वर्ब के बाद हम लोग को तुरंत नाट लगाना है। They could tell a lie, तो they could not tell a lie, affirmative है। We have won the match, तो इसको बनाएंगे हम लोग we have not won the match. और इसका जो रूल है अगले वीडियो में पढ़ेंगे हम लोग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।